आज हमारे घर में लग चुका है बीएसएनएल का फाइबर, जो कि एक इंटरनेट सर्विस है बीएसएनएल की तरफ से। मैं गांव में रहता हूं, मैंने गांव में अपने बीएसएनएल का broadband लगवा लिया है। तो आप भी कैसे लगवा सकते हैं, बने रहिए वीडियो में, मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बीएसएनएल की साइट पर आ जाना है, जो कि मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। यहाँ पर आपको अपना जो स्टेट है उसको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर बीएसएनएल के जो भी broadband के प्लान्स हैं वो आपको यहाँ पर दिख सकते हैं, तो यहीं से आप अप्लाई भी कर सकते हैं। तो आज हम broadband के प्लान के बारे में भी आपको बताएंगे। तो जो फाइबर का प्लान, एंट्री प्लान है वो तीन सौ उनतीस रुपये का है। इसमें आपको बीस एम बी पी एस की स्पीड और एक हज़ार जी बी का डाटा और अनलिमिटेड कॉल आपको देखने को मिलती है। तो इसमें तीन सौ उनतीस प्लस जी एस टी, जो भी आपका जी एस टी होगा वो भी इसके अलावा आपको लगेगा। इसके बाद आते हैं चार सौ निन्यानवे का प्लान है, छः सौ छियासठ रुपये का प्लान है, फिर है नौ सौ निन्यानवे का, और जो सबसे हाई रेट का प्लान है वो है चार हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये का। इसमें आपको तीन सौ एम बी पी एस की स्पीड और छः हज़ार पाँच सौ जी बी का डाटा देखने को मिलता है। तो अभी हमने गांव में है, तो गांव में जो बीएसएनएल का हमने प्लान लग, लगवाया है वो तीन सौ उनतीस रुपये का लगाया है, जिसमें मुझे तीस एम बी पी एस की स्पीड मिलती है। तो सिंपली आपको ऊपर की साइड अप्लाई पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको पर्सनल आपको डिटेल्स भर के सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो उसके दो से तीन दिन बाद आपको वहाँ से कॉल आएगा और आपके घर में है वो वाईफाई आपका लगा देंगे। तो देख सकते हैं यहाँ से बाहर से केबल आई हुई है, ये मेरे घर में कुछ इस तरीके से डली है। ये पूरा सेटअप है, वो एक से दो दिन का टाइम लगा था, वो पूरा सेटअप हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा बॉक्स आप देख सकते हैं, जिससे ब्लैक कलर की डोरी गई है और जो पीले कलर की डोरी है यहाँ पर एक जॉइंट है, जो कि भैया आए थे तो उन्हें एक मशीन लाए थे, तो उस मशीन से यहाँ पर उन्हें जॉइंट किया है, जिसमें बहुत ही टाइम लगता है क्योंकि इसमें बहुत ही बारीकी का काम होता है, तो इसमें आपको टाइम भी लग सकता है। तो जैसे आप अप्लाई करेंगे तो एक से दो दिन के बाद ये भैया आएंगे तो वो मशीन वगैरह सारा कुछ लेके आएंगे और आपका कनेक्शन करके चले जाएंगे। तो ये पीले कलर की डोरी है वो यहाँ से निकली है। इसके बाद ये गई है हमारे राउटर में। तो ये लगा है हमारा बीएसएनएल का राउटर, जो कि दूसरे कंपनी का राउटर है, जो कि सायरोटैच कंपनी का राउटर है। ये डुअल बैंड राउटर है, आप देख सकते हैं इसमें दो एंटीना भी हैं। यहाँ पर अभी ये राउटर ऑन है, आप देख सकते हैं, और साथ में यहाँ पर एक पीले कलर की डोरी है वो यहाँ पर गई है। ये पावर केबल है, दो लैन केबल, यहाँ पर टेलीफोन के लिए यहाँ पर पोर्ट दिया गया हुआ है। यहाँ पर दो बटन है, जो कि पावर रीसेट और वाईफाई का बटन है। यहाँ पर ये पावर सप्लाई बोर्ड है। यहाँ पर मैं एक छोटा सा डिवाइस टीपी लिंक का कनेक्ट किया है, जिससे मुझे हाई स्पीड देखने को मिलती है। मेरा जो भी प्लान है वो तीस एम बी पी एस का प्लान है, लेकिन जो टीपी लिंक का मैंने एक छोटा सा डिवाइस लगाया हुआ है, इससे मुझे पचास एम बी पी एस की स्पीड मिलती है। इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो ये जो राउटर है बहुत ही अच्छा राउटर है, आप गाँव में भी इंटरनेट कनेक्शन लगवा सकते हैं। गाँव में लगवाने के लिए आपको कोई भी चार्ज, एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना पड़ता, खाली आपका जो भी प्लान है उसी बस का आपका पेमेंट लगता है। अगर आप सिटी में रहते हैं तो आपको दो हज़ार से लेकर तीन हज़ार के बीच में आपका चार्ज लगेगा। अब चलिए हम स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम अपना वाईफाई में जो बीएसएनएल का फाइबर है इसको हमने कनेक्ट कर लिया है।
अब मेरा जो प्लान है वो तीस एम बी पी एस का प्लान है। अब हम देखते हैं कि हमको जो स्पीड है वो कितनी देखने को मिलती है। तो जैसे मैंने रन स्पीड की तो जो हमारी स्पीड है वो हमको चालीस एम बी पी एस से ऊपर ही मिलती है।